अस्सलाम वालेकुम viewers, आज बना रहे हैं beef qeema with phaliyan का मज़ेदार सालन। ये बहुत इजी बन के रेडी होता है और बहुत खाने में यमी होता है। और phaliyan हम सब जानते हैं कि गर्मियों की एक बहुत मशहूर और मज़ेदार सब्ज़ी है, सो आप इसे ज़रूर ट्राई करें इस मौसम में। तो चलिए अपनी इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ पे हमने कुछ इंग्रेडिएंट्स ले लिए हैं जो कुछ इस तरह से हैं। हमने यहाँ पे लिया है एक किलो बीफ मीन्स और उसे धो के साफ़ कर लिया है। एक किलो phaliyan लेके उन्हें चॉप कर लिया है। एक medium onion लेके चॉप किया है। एक medium tomato लेके चॉप कर लिया है। टू टेबलस्पून भर के हमने लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है और कुछ ड्राई मसाले लिए हैं जो कि two teaspoon red chilli powder है, हाफ़ टी स्पून Turmeric पाउडर है, salt हमने टू टी स्पून लिया है और Garam masala टू टी स्पून लिया है। इसके अलावा बाकी मसालों में हमने यहाँ पे लिया है कुछ जूलियन कटा अदरक, चार से पाँच green chillies ली हैं, उन्हें बीच से कट लगा लिया है। थोड़ा सा corriander लेके उसे चॉप कर लिया है। सबसे पहले एक पतीले में एक कप ऑयल गर्म करेंगे और इसमें अपना onion जो है डाल के उसका कलर चेंज कर लेंगे। यहाँ पे हमने कलर चेंज होने तक इसे कुक किया है और इस पॉइंट पे लहसुन अदरक का पेस्ट हमने इसमें ऐड कर लिया है और ऐड किए हैं ड्राई मसाले, red chilli powder, turmeric powder और salt, और थोड़ा सा Garam masala भी इसमें ऐड कर लिया हमने। अब हम इसमें अपना Qeema ऐड करेंगे और इसको अच्छे से सारे मसाले मिक्स करके इसमें tomato ऐड कर लेंगे। कवर करके इसको हम थर्टी मिनट्स के लिए पकाएंगे जब तक हमारा Qeema हाफ कुक हो जाए। इस पॉइंट पे थोड़ा सा Garam masala और ऐड करेंगे और उसके बाद हम इसमें phaliyan ऐड कर देंगे। इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें डेढ़ गिलास पानी डालेंगे, वन गिलास और हाफ गिलास हम इसमें वाटर ऐड करके दोबारा से हम इसको कवर करके पकाएंगे थर्टी मिनट्स के लिए। और अब हमारा देख सकते हैं आपके Qeema phaliyan का सालन पानी बिल्कुल ड्राई हो गया है और इसने ऑयल छोड़ दिया है। इस पॉइंट पे हम इसको थोड़ा सा जूलियन अदरक डालेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ ही हम चूल्हा बंद करके इसको डिश में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमने इसे डिश में निकाल लिया है और ये इसकी फ़ाइनल शक्ल है। तो viewers, मेरी मज़ेदार सी ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। एंड में हमने थोड़ा सा जिंजर, green chillies, धनिया और Garam masala और ऐड कर लिया है और अब हम इसको सर्व करेंगे। तो ये बहुत मज़ेदार बन के रेडी हुआ है। तो viewers, मेरी इस रेसिपी को लाइक ज़रूर करें अगर आपको पसंद आए और मेरे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फैमिली और फ्रेंड्स के साथ और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली हर नई रेसिपी आपको टाइम पे मिलती रहे। अल्लाह हाफिज़।